हेलो फ्रेंड्स, shakahar sadabahar किचन में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाएँगे
एकदम yummy no bake fruit pastry जो कि बहुत ही आसान है बनाना। इसको इवन बच्चे भी बना सकते हैं और जो भी बिगनर्स हैं उनके लिए भी बहुत आसान है इसको बनाना। तो चलिए हम लोग इसको बनाना शुरू करते हैं। इसमें हमको ना मैदा लगना है, ना मावा लगना है, ना मिल्क लगना है। बहुत ही आसान है और फटाफट बनती है। तो इसके लिए पहले हम मिक्स फ्रूट तैयार कर लेते हैं। तो कुछ ग्रेप्स हमने यहाँ पर लिए हुए हैं, कुछ हमने यहाँ पर ब्लैक वाले ग्रेप्स भी लिए हुए हैं जो कि अच्छे खट्टे मीठा स्वाद आता है जिनसे। साथ में कीवीज़ ली है। तो जो भी फ्रूट्स आपके पास हों आप उसको डाल सकते हैं इसमें। तो फ्रूट्स भी बहुत हेल्दी होते ही हैं और बच्चों को ये फ्रूट्स खिलाने का बहुत अच्छा एक ज़रिया है। तो यहाँ पर हमने सारे फ्रूट्स जो थे हमारे पास मिला लिए हैं और इसमें हम थोड़ी सी क्रीम भी मिलाएँगे। तो ये विप्ड क्रीम है जिसको मैंने फ्रूट्स में अच्छे से मिक्स कर लिया है।
ब्रेड की स्लाइस ले ली है और ये जो विप्ड क्रीम हमने बना के रखी है इसको हम इसमें अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे।
तो जो ब्रेड है उसके साइड्स मैंने निकाल लिए थे और अब ये इसके ऊपर हम जो पहले एक लेयर हमने क्रीम की लगा दी है, उसके बाद हम जो फ्रूट क्रीम हमने बनाई थी वो हम इसमें ऊपर से लेयर बिछा देंगे इसकी। तो ये हमने इसको अच्छे से स्प्रेड कर दिया है फ्रूट्स को। और अब ऊपर से एक दूसरी स्लाइस लेंगे हम ब्रेड की, उसके ऊपर हम हल्का सा मिल्क डालेंगे ताकि जो हमारी ब्रेड है एकदम सॉफ्ट हो जाएगी। और वापस से अब इसमें हम जो हमने विप्ड क्रीम बनाई हुई है उसको अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे पूरे पर। और वापस से हम जो फ्रूट्स की लेयर है फ्रूट क्रीम की वो इसके ऊपर रखेंगे। तो जो फ्रूट्स में जो जूसेस होते हैं उसके कारण जो हमारी क्रीम है थोड़ी हल्की सी पतली हो जाती है, थोड़ा सा वो इधर उधर होने लगती है। तो उसको सेट होने के लिए हम थोड़ा सा फ्रिज में रखेंगे तो वो सेट हो जाता है आराम से। तो ऐसे ही करके हम तीन चार जितनी भी लेयर आप लगाना चाहें लगा सकते हैं, जितने भी आपको उसकी मोटाई रखना हो, थिकनेस रखना हो अपने pastry की। तो ये हमारी जो pastry है तैयार हो गई है। इसको हम चारों तरफ से भी अच्छे से कोट कर देते हैं। तो ब्रेड की स्लाइसेस है जो उसकी सॉफ्टनेस है और जो फ्रूट्स का क्रंचीपन है उससे जो हमारी pastry है ना एकदम बहुत ही यम्मी लगती है। अब हम कुछ कटे हुए जो फ्रूट्स रखे हुए हैं उसको ऊपर से भी लास्ट में जो ऊपर वाली लेयर है उसमें हम अच्छे से डेकोरेट कर देते हैं। तो जैसे भी आप डेकोरेट करना चाहें वैसे कर सकते हैं। तो देखिए बहुत ही कम समय में हमारी बहुत ही शानदार एक pastry तैयार हो गई है। और अभी इसको हमको सेट होने के लिए रखना है, तो इसको सेट होने के लिए हम फ्रिज में रखेंगे। देखिए कितनी सुंदर, कितनी डिलीशियस और माउथ मेल्टिंग लग रही है। तो अभी हम इसको फ्रिज में रख देते हैं।
एक घंटे, आधे घंटे आप जितना टाइम भी आपके पास है आप इसको फ्रिज में रखिए। अब हम इसको फ्रिज से एक घंटे हो चुका है, निकालते हैं और कट करते हैं। तो देखिए हो गई ना एकदम फटाफट हमारी desert तैयार। तो आपके घर यदि कोई गेस्ट आने वाला है और कोई स्वीट नहीं है और ब्रेड है आपके घर में, तो आप फटाफट इसको बना लीजिए, बिल्कुल सब आपकी वाह वाह कर उठेंगे। अभी हम इसको सर्व करते समय इसके ऊपर थोड़ा सा चॉकलेट सिरप डाल देते हैं, तो हमारी एकदम शानदार pastry तैयार हो गई है। तो फ्रेंड्स, इसको आप लोग भी ज़रूर बनाएं और कैसी बनी इसका फीडबैक मुझे ज़रूर दें। मेरे चैनल shakahar sadabahar को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट भी ज़रूर करें। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी अन्य रेसिपी के साथ मेरे अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, jai jinendra.